नमस्कार भक्तजनों, आज मैं आप लोगों के सामने माघ संकष्टी चतुर्थी व्रत की कथा, शुभ मुहूर्त, पूजा कैसे करनी चाहिए और चंद्रोदय का समय क्या है, ये सारी जानकारी लेकर के आपके सामने पुनः उपस्थित हूँ। ऐसे तो साल में 24 गणेश चौथ पड़ते हैं, लेकिन जो लोग सभी गणेश चौथ नहीं करते हैं वो भी माघ मास के संकष्टी गणेश चौथ को करते हैं। हिंदू कैलेंडर के अनुसार माघ मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को संकट चौथ का व्रत रखा जाता है। इसे संकष्टी चतुर्थी, लंबोदर संकष्टी चतुर्थी, तिलकुटा चौथ, तिलकुट चतुर्थी, संकटा चौथ, माघी चौथ, Til chauth आदि नामों से जाना जाता है। संकट चौथ के दिन विघ्नहर्ता श्री गणेश जी की विधि पूर्वक पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन गणेश जी को तिल से बनी मिठाइयों और अन्य खाद्य पदार्थों का भोग लगाया जाता है। इस बार का संकट चौथ सौभाग्य योग में है, जो मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाला है। आइए जानते हैं इस साल संकट चौथ कब है, पूजा का सही मुहूर्त क्या है और इसका महत्व क्या है। पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि 21 january को सुबह आठ बज के इक्यावन मिनट से शुरू हो रही है। चतुर्थी तिथि 22 january को सुबह सवा नौ बजे तक है। चंद्रोदय का समयानुसार 21 january को संकट चौथ का व्रत रखना उचित है, क्योंकि 22 january में चतुर्थी तिथि का चंद्रोदय नहीं होगा। संकष्टी चतुर्थी में चंद्रमा की पूजा का महत्व होता है। संकट चौथ का व्रत सभी संकटों को हरने वाला होता है, इसीलिए इसे संकटा चौथ भी कहते हैं। संकट चौथ का व्रत संतान की सुरक्षा और परिवार की खुशहाली के लिए रखा जाता है। इस दिन गणेश जी की पूजा में दुर्वा और मोदक भी अर्पित करते हैं। गणेश जी की कृपा से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है और दुख एवं संकट दूर हो जाते हैं। Sakat chauth 2022 का पूजा मुहूर्त। संकट चौथ के दिन सौभाग्य योग सुबह से लेकर दोपहर तीन बजकर छह मिनट तक है। इसके बाद से शोभन योग आरंभ हो जाएगा। यह 22 january को दोपहर तक है। ये दोनों ही योग हैं मांगलिक कार्यों के लिए अच्छे माने जाते हैं। 21 january को सुबह नौ बज के तैंतालीस मिनट तक मघा नक्षत्र है। इसे मांगलिक कार्यों के लिए अच्छा नहीं मानते हैं। इसी वजह से आप इस समय के बाद ही संकट चौथ की पूजा करें तो ठीक रहेगा। सुबह नौ बजकर तैतालीस मिनट के बाद पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगी, जो शुभ कार्यों के लिए ठीक माना जाता है। संकट चौथ के दिन शुभ मुहूर्त, जिसे अभिजीत मुहूर्त कहते हैं, वह दोपहर बारह बज के ग्यारह मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के चौवन मिनट तक है। इस समय गणेश जी के पूजा के लिए उत्तम है। संकट चौथ के दिन चंद्रमा का उदय नौ बजे होगा। इस दिन जो लोग संकट चौथ का व्रत रखते हैं, उन्हें चंद्रमा के दर्शन के बाद जल अर्पित करके पूजा करनी है, उसके बाद ही व्रत पालन करें। चंद्रमा दर्शन और पूजा के बाद ही संकट चौथ का व्रत पूर्ण माना जाता है। चलिए अब सुनते हैं माघ संकष्टी चतुर्थी व्रत की कथा। ऋषि शर्मा ब्राह्मण की कथा। पार्वती जी ने पूछा कि हे वत्स, माघ महीने में किस गणेश की पूजा करनी चाहिए तथा इसका क्या नाम है? उस दिन पूजन में किस वस्तु का नैवेद्य अर्पित करना चाहिए और क्या आहार ग्रहण करना चाहिए, इसे आप सविस्तार बतलाने की कृपा करें। गणेश जी ने कहा, हे माता, माघ में भालचंद्र नामक गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। इनका पूजन षोडशोपचार विधि से करना चाहिए। हे माता पार्वती, इस दिन तिल के दस लड्डू बना लें, पांच लड्डू देवता चढ़ाने और शेष पांच ब्राह्मण को दान दे देवे। ब्राह्मण की पूजा भक्ति पूर्वक करके उन्हें दक्षिणा देने के बाद उन पांच लड्डुओं को उन्हें प्रदान कर दें। हे देवी, तिल के दस लड्डुओं का स्वयं आहार करें। इस संबंध में मैं आपको राजा हरिश्चंद्र का वृतांत सुनाता हूँ। सतयुग में राजा हरिश्चंद्र नामक एक प्रतापी राजा हुए थे। वे सरल स्वभाव के एक सत्यनिष्ठ राजा थे। हे देवी, उनके शासनकाल में अधर्म नाम की कोई वस्तु नहीं थी। उनके राज्य में कोई अपाहिज, दरिद्र या दुखी नहीं था। सभी लोग आधि व्याधि से रहित एवं दीर्घायु होते थे। उन्हीं के राज्य में एक ऋषि शर्मा नामक तपस्वी ब्राह्मण रहते थे। एक पुत्र प्राप्ति के बाद वे स्वर्गवासी हो गए। पुत्र का भरण पोषण उनकी पत्नी करने लगी। वह विधवा ब्राह्मणी भिक्षाटन से के द्वारा पुत्र का पालन पोषण करती थी। उस ब्राह्मणी ने माघ मास की संकटा चतुर्थी का व्रत किया। वह पतिव्रता ब्राह्मणी गोबर से गणेश जी की प्रतिमा बनाकर सदैव पूजन किया करती थी।
हे माता पार्वती, भिक्षाटन के द्वारा ही उसने पूर्वोक्त रीति से तिल के दस लड्डू बनाए। इसी बीच उसका पुत्र गणेश जी की मूर्ति अपने गले में बांधकर स्वेच्छा से खेलने के लिए बाहर चला गया। तब एक नर पिशाच कुम्हार ने उस ब्राह्मणी के पांच वर्षीय बालक को जबरन पकड़कर अपने आवा में छोड़कर मिट्टी के बर्तनों को पकाने के लिए उसमें आग लगा दी। इधर उसकी माता अपने बच्चे को ढूंढने लगी। उसे न पाकर वह बड़ी व्याकुल हुई। वह ब्राह्मणी विलाप करती हुई गणेश जी की प्रार्थना करने लगी, हे गणेश जी, आप इस दुखनी की रक्षा कीजिए। मैं पुत्र के वियोग में व्यथित हूँ, आप मेरी रक्षा कीजिए। वह ब्राह्मणी इसी प्रकार आधी रात तक विलाप करती रही। प्रातःकाल होने पर कुम्हार अपने पके हुए बर्तनों को देखने के लिए आया। जब उसने आवा खोल के देखा तो उसमें जांग भर पानी जमा हुआ पाया और उससे भी अधिक आश्चर्य उसे तब हुआ जब उसमें बैठे हुए खेलते हुए बालक को देखा। ऐसी अद्भुत घटना देखकर वह भयवश कांपने लगा और इस बात की सूचना उसने राज दरबार में दे दी। उसने राज्यसभा में अपने कुकृत्य का वर्णन किया। कुम्हार ने कहा, हे महाराज हरिश्चंद्र, मैं अपने दुष्कर्म के लिए वध योग्य हूँ। उसने आगे कहा, हे महाराज, कन्या के विवाह के लिए मैंने कई बार मिट्टी के बर्तन पकाने के लिए आवा लगाया, परंतु मेरे बर्तन कभी नहीं पके और सदैव कच्चे रह गए। तब मैंने भयभीत होकर एक तांत्रिक से इसका कारण पूछा। उसने कहा कि चुपचाप किसी लड़के की तुम बलि चढ़ा दो, तुम्हारा आवा पक जाएगा। मैंने सोचा कि किसके बालक की बलि दूं, कि जिसके बालक की बलि दूंगा वह मुझे क्यों कर जीवित छोड़ेगा। इसी भय से मैं महाराज, मैंने दृढ़ निश्चय किया कि इसे ही बैठाकर आग लगा दूं। मैंने अपने पत्नी से परामर्श किया कि ऋषि शर्मा ब्राह्मण मृत हो गए हैं, उनकी विधवा पत्नी भीख मांगकर अपना गुजारा करती है। अरे वह लड़के को लेकर क्या करेगी? मैं यदि उसके पुत्र की बलि दे दूं तो मेरे बर्तन पक जाएंगे। मैं इस जघन्य कर्म को करके रात में निश्चिंत होकर सो गया। प्रातः जब मैंने आवा खुलकर देखा तो मैं क्या देखता कि हूँ कि उस लड़के को मैंने जिस स्थिति में बैठा गया था वह उसी तरह निर्भय भाव से बैठा है और उसमें जांघ भर पानी भरा हुआ है। उस भयावह दृश्य से मैं कांप उठा। इसकी सूचना देने आपके पास आया हूँ। कुम्हार की बात सुनकर राजा बहुत ही विस्मित हुए और उस लड़के को देखने आए। बालक को प्रसन्नतापूर्वक खेलते देखकर मंत्री से राजा ने कहा कि यह क्या बात है, यह किसका लड़का है? इस बात की का पता करो। तभी राजा इस तभी उसकी माँ विलाप करती हुई ब्राह्मणी बिलखती हुई वहां पहुंची। वह कुम्हार को कोसने लगी। जिस प्रकार गाय अपने बच्चे को रंभाती है, ठीक वही अवस्था उस बुढ़िया की थी। वह बुढ़िया बालक को गोद में लेकर प्यार करने लगी और कांपती हुई राजा के सामने बैठ गई। राजा हरिश्चंद्र ने पूछा कि हे ब्राह्मणी, इस बालक के न जलने का क्या कारण है? क्या तू कोई जादू जानती है अथवा तूने कोई धर्मांतरण चरण किया है जिसके कारण बच्चे को आंच तक नहीं आई? राजा की बात सुनकर ब्राह्मणी ने कहा, हे महाराज, मैं कोई जादू नहीं जानती और न तो कोई धर्मांतरण किया है, न कोई तपस्या, योगदान आदि की प्रक्रिया ही जानती हूँ। हे राजन, मैं तो संकट नाशक गणेश चतुर्थी का व्रत करती हूँ। उसी व्रत से मेरा पुत्र जीता जागता बचा है। राजा ने संपूर्ण नगरवासियों को गणेश जी का व्रत करने का आदेश दिया। इस आश्चर्यजनक घटना के कारण सभी लोग उस दिन से प्रत्येक मास की गणेश चतुर्थी का व्रत करने लगे। इस व्रत के प्रभाव से ब्राह्मणी ने अपने पुत्र के जीवन को पुनः पाया था। इतना कहने के बाद कृष्ण ने कहा कि हे युधिष्ठिर, आप भी इस सर्वोत्तम व्रत को कीजिए। इस व्रत के प्रभाव से आपकी सभी कामनाएं पूर्ण होगी। आप मित्रों, पुत्रों और पौत्रों को सुख देने वाले साम्राज्य को प्राप्त करेंगे। हे महाराज, जो लोग इस व्रत को करेंगे उन्हें पूर्ण सफलता मिलेगी। भगवान कृष्ण की बात से युधिष्ठिर बहुत प्रसन्न हुए और माघ मास के गणेश चतुर्थी का व्रत करके निष्कंटक राज्य भोगने लगे। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको मेरा ये प्रयास पसंद आए और वीडियो पसंद आए तो कृपया वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।